नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे आज आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, अगर आपके पास ICICI बैंक के दो CREDIT CARD हैं तो दोनों का Statement Same क्यों बनता है। अगर आपके पास कोई एक ICICI बैंक का कोरल वीजा कार्ड हो या आपके पास ICICI बैंक का रुपे कार्ड हो, दोनों का Statement Same क्यों बनता है? दोनों की अगर एक कार्ड दोनों से कोई ब्लॉक करवा दिया जाए, बंद करवा दिया जाए तो इसमें क्या इफेक्ट पड़ेगा, चलिए हम बताने वाले हैं। कुछ लोग कमेंट आते हैं, इसका जवाब इस वीडियो में मिलने वाला है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप चैनल पर नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। तो यहाँ पे ICICI bank credit card में एक खास बात होता है कि अगर आपके पास ICICI बैंक के एक कार्ड हो चाहे दो कार्ड हो, तो हर कार्ड के पीछे एक अकाउंट नंबर होता है। वो आपका बैंक अकाउंट नंबर बात नहीं कर रहा हूँ, CREDIT CARD का अकाउंट नंबर होता है। अब उसी अकाउंट नंबर से आपके कार्ड लिंक होते हैं। अब यहाँ पे जब भी आप अपने सिम में चेक करोगे तो आपका वो अकाउंट नंबर शो करेगा, ना कि कार्ड का नंबर शो करेगा। अब यहाँ पे दोस्तों बैंक इसको इसलिए लाता है कि यहाँ पे सिक्योरिटी रीजन, क्योंकि अगर कोई कार्ड से मिसयूज ना कर पाए, फ्रॉड ना हो पाए, ऐसी चीजें। बट यहाँ पे दोस्तों ICICI बैंक के दो कार्ड अगर आप पास हैं तो Same Statement क्यों बनते हैं? दोस्तों यहाँ पे ये आपका जो अकाउंट नंबर से दो कार्ड लिंक है, इसके से आपका Statement Same रहता है। अब मान लो एक का चार्जेस है, एक का चार्जेस नहीं है। अगर मान लो आपका दोनों कार्ड आपके सिम में शो कर रहा है, अगर दोस्तों आपने उनमें से एक कार्ड अगर आपने ब्लॉक करवा दिया, परमानेंटली बंद करवा दिया, तो आपके एक कार्ड उस अकाउंट नंबर से जुड़े रहेंगे। बैंक जो है आपका दो से तीन चार महीने के बाद आपका जो एक कार्ड है उसका स्टेटस को क्लोज कर देगा। अगर नहीं करता तो आप मेल के करवा सकते हैं। और यहाँ पे आपका एक कार्ड है वो आप यूज कर सकते हैं। अगर दोनों में से अगर मान लो आपका जो मेन कार्ड है, मान लो आपके पास कोरल वीजा कार्ड है और आप उसके थ्रू जो है ICICI का रुपे कार्ड ले लिए, तो आपको कोरल वीजा कार्ड को ब्लॉक नहीं करवाना है, क्योंकि उसी अकाउंट नंबर से एक कार्ड आपका लिंक है। अगर आपने उसको बंद करवा दिया तो हो सकता बैंक आपका बंद ना करे, हो सकता बैंक आपके दोनों कार्ड बंद कर दे। तो आपका जो मेन कार्ड है उसको ना क्लोज करके आप जो और कार्ड लिए उसको बंद करवा सकते हैं। वैसे अगर आप चाहेंगे तो बैंक को मेल करके, कस्टमर केयर में कॉल करके, अपनी प्रॉब्लम को शेयर करके आप मेन कार्ड को बंद करवा के और जो आपका फर्स्ट और सेकेंड कार्ड जो है उसको आप चालू रख सकते हैं। पर इसके लिए बैंक से आपको बात करनी पड़ेगी। अगर बैंक आपको अनुमति देता है, अगर बैंक इसके लिए एक्सेप्ट करता है आपकी बातों को, तो शायद आपका कर दे। तो शायद आपने इस चीज को समझ लिया कि आपका Statement Same क्यों बनता है, कि अकाउंट नंबर सेम होता है। और बैंकों में आपको ऐसा नियम बिल्कुल नहीं मिलेगा। जितने आपके पास welcome kit आएंगे उतने अकाउंट नंबर अलग-अलग रहेंगे, पर ICICI बैंक में ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो इसीलिए Same Statement आपके सामने आता है। अब मान लो अगर आपका एक फर्स्ट Statement में आपका टोटल और मिनिमम आपका अलग-अलग है, इसमें आपका अलग है, तो एक कंडीशन आपका जो आता है लिमिट मर्ज की वजह से।
तो कार्ड अगर आपका मर्ज है तो आपका Statement Same आएगा, अगर आपका कार्ड मर्ज नहीं है, लिमिट अलग अलग है, तो आपका लिमिट में डिफरेंस आएगा। ये बातें आप लोग याद रखना। तो आपको डरना बिल्कुल नहीं है। आप इसके लिए बैंक को ऑफिशियली मेल कर दीजिए। मेल से आप बैंक से अपनी बातें शेयर करके आप उसमें फर्स्ट चाहे सेकेंड, मतलब कि प्राइमरी और सेकेंडरी कार्ड कोई भी आप ब्लॉक करवाने की बात कर सकते हैं अगर बैंक एक्सेप्ट करता है तो। शायद आपने जान लिया तो इसीलिए सिबिल स्कोर में आपका CREDIT CARD का नंबर शो नहीं करता है, आपका शो करता है कार्ड का अकाउंट नंबर। किसी किसी कंडीशन में आपका शो कर जाए कार्ड नंबर, वैसे शो करेगा आपका कार्ड का अकाउंट नंबर ही। तो आपने जान लिया, समझ लिया, वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करना, उसमें शेयर कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।